14 अगस्त झारखंड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है। आपको बता दें कि 14 अगस्त को यानी कि आज मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी दफ्तर में पेश होने का ये समन जारी किया गया था। आपको बता दें कि ईडी की ओर से मुख्यमंत्री hemant soren को ये दूसरा ऐसा मौका होगा जब उन्हें समन जारी किया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले उन्हें अवैध खनन मामले में पहले समन पर बुलाया गया था 15 नवंबर को, जिस दौरान उन्होंने व्यस्तता बताई थी और उसके बाद फिर दूसरा समन जारी किया गया था 17 नवंबर को अवैध खनन मामले को लेकर के। लेकिन आपको बता दें कि ये तीसरा समन होगा जब मुख्यमंत्री hemant soren को जमीन घोटाले मामले में यहाँ पर समन जारी किया गया है। यानी कहा जा सकता है कि यहाँ पर दो अलग अलग मौक़ों पर दो बार ईडी की ओर से समन जारी किया गया और आपको बता दें कि लगातार इसको लेकर के चर्चाएं काफ़ी तेज़ है। इस वक्त हम मौजूद हैं ईडी कार्यालय के बाहर, जहाँ की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और साथ ही साथ आपको एक बार पूरी तस्वीर दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो पुलिस फोर्स है वो यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि ईडी की ओर से यह ज़रूर कहा गया था, यहाँ पर पुलिस अधीक्षक को बताया गया था कि मुख्यमंत्री hemant soren को 14 अगस्त को ईडी कार्यालय का समन जारी किया गया है। उस मद्देनज़र सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के पूरी तैयारियां जो है वो ईडी दफ्तर के बाहर होनी चाहिए। हम आपको इस तरह की भी तस्वीरें दिखा रहे हैं जहाँ पर जो पुलिस फोर्स है वो यहाँ पर मौजूद है। ईडी कार्यालय के अंदर की तस्वीर एक बार हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे, जहाँ पर जो पुलिस अधिकारी हैं, जो यहाँ पर सुरक्षा बल है, वो तमाम लोग यहाँ पर मौजूद है। ये पूरी तस्वीर हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं किस तरीके से तमाम लोग यहाँ पर धीरे धीरे कर अधिकारी भी पहुँचते जा रहे हैं। और आपको बताना चाहेंगे कि 11 बजे मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी दफ्तर पहुंचना था, तो इस वक्त जो समय हो रहा है वो हम आपको बता रहे हैं 11:16 हो चुकी है, लेकिन इस वक्त 11 से ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पर साफ तौर पर अगर हम कहेंगे तो 11 बजे मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी कार्यालय पहुँचने का समन जारी किया गया था। तो लगातार इसको लेकर के सवाल खड़े हो रहे हैं। आपको बता दें कि ज़मीन घोटाले मामले में लगातार ईडी जो है वो अपनी कार्रवाई कर रही है और इसको लेकर के कई सारे लोगों के घरों पर छापेमारी का दौर भी देखने को मिल रहा था। तो इस वक्त लगातार इसको लेकर के चर्चाएं काफ़ी तेज़ है। मुख्यमंत्री hemant soren को एक बार फिर से ईडी दफ्तर आने का समन जारी किया गया है और आज 14 अगस्त है, काफ़ी बड़ा दिन है और आज यहाँ पर कई सारी चीज़ों को लेकर के यहाँ पर पूछताछ हो सकती है। आपको बता दें कि लगातार ये माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री hemant soren आज यहाँ पर पहुँचेंगे या नहीं, ये लगातार सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि कल 15 अगस्त है, यहाँ पर इंडिपेंडेंस डे जो है वो भी सेलिब्रेट किया जाना है और कई सारे सवाल जो है वो भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर मुख्यमंत्री hemant soren आज ईडी दफ्तर पहुँचेंगे या नहीं। लगातार यहाँ पर सुरक्षा बल जो है वो मौजूद है और देखना ये है कि आगे क्या कुछ होता है, यहाँ पर क्या कुछ बातें यहाँ पर निकल कर सामने आती है, क्योंकि ईडी की ओर से कहा गया है कि कई सारे दस्तावेज जो है वो उन्हें यहाँ पर मिले हैं, जिसके बाद उन्होंने मुख्यमंत्री hemant soren को समन जारी किया है। तो अब क्या कुछ यहाँ पर होता है वो हम आपको लगातार यहाँ पर दिखाएंगे कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पर होती है। फिलहाल हमारे साथ इतना ही। सहयोगी विशाल के साथ मैं पूजा, लाइव इंडिया, रांची।